सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। और आज हम लोग बात करने वाले हैं आपकी अंकलन कार्यपत्रिका 9 के बारे में, जो हिंदी विषय जब सिनेमा ने बोलना सीखा पाठ से लिया गया है। बेटा इस कार्यपत्रिका को प्रारंभ करने से पहले आपको बता दूं कि आप डेली हमारे यहाँ बहुत सारे प्राइसेस को जीत सकते हो। बस उसके लिए वीडियो को करना है लाइक, चैनल को कर लेना है subscribe, फुल वीडियो को वॉच करते हुए कमेंट करना है और इसके लिंक को अपने फ्रेंड्स के बीच में शेयर करना है। जो बच्चा ऐसा काम करेगा और जिस बच्चे का हमें कमेंट सबसे ज़्यादा बेस्ट लगेगा उन 3 बच्चों को हम देंगे प्राइस। और आप वीकली विनर भी बन सकते हैं, बस उसके लिए वीडियो को कर लीजिए पूरे हफ्ते इसी तरीके से लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और कमेंट, और वीक में आप प्राइस भी जीत जाएंगे। चलिए देखते हैं क्या दिया गया है। आज की तिथि है 13/12/2021, कक्षा 8 की है। यहाँ पर आपको अपना नेम, यहाँ अपने टीचर का नेम लिखना है। चलिए देखते हैं इसमें क्या दिया गया। प्यारे बच्चों, पिछली कार्यपत्रिका में हमने जब सिनेमा ने बोलना सीखा पाठ के अंश को पढ़ा। अब हम उन कार्यपत्रिकाओं के आधार पर अपना अंकलन करेंगे। अंततः निम्नलिखित गद्यांश को पढ़कर नीचे पूछे गए प्रश्नों के सही विकल्प के सम्मुख गोले को पेंसिल से भरें और प्रत्येक प्रश्न के एक अंक हैं। चलिए, वह सभी सजीव हैं, सांस ले रहे हैं, सतह प्रतिशत 7% बोल रहे हैं, 18 मुर्दे इंसान जिंदा हो गए, उनके बोलते बातें करते देखो। देश की पहली बोलती फिल्म आलम आरा के पोस्टर पर विज्ञापन की पंक्तियों में लिखे हुए थे। यानी कि देश में पहली बोलती जब फिल्म आलम आरा का पोस्टर जो बनाया गया था बेटा, उसमें लिखा हुआ था ये सभी चीज़ें, ठीक है। और इन चीज़ों के बारे में ये, मतलब ये पंक्तियाँ लिखी हुई थी। 14 मार्च 1931 की वह ऐतिहासिक तारीख है जो भारतीय सिनेमा में बड़ा बदलाव का दिन था। इस दिन पहली बार भारत के सिनेमा में बोलने सीखा, यानी कि पहली बार बोलने वाली फिल्म इस दिन रिलीज़ हुई थी। हालांकि वह दौर ऐसा था जब मौक सिनेमा लोकप्रिय के शिखर पर था, ठीक है। और पहली बोलती फिल्म जिस साल प्रदर्शित हुई उसी साल मौक फिल्म के विभिन्न भाषाओं में बनी, मगर बोलती फिल्मों का अन्य दौर शुरू हो गया। पहली बोलती फिल्म आलम आरा बनाने वाले फिल्मकार थे, कौन था? तो आ अर्देशिर एम ईरानी, ठीक है। ईरानी ने 1929 में हॉलीवुड की एक बोलती फिल्म सू बूट देखी। उनके मन में बोलती फिल्म बनाने की इच्छा जगी।
पारसी रंगमंच के एक लोकप्रिय नाटक के आधार पर उन्होंने फिल्म बनाने का पाठकथा बनाई। इस नाटक के कई गाने ज्यों-त्यों फिल्म में लिए गए और एक इंटरव्यू में, ठीक है, ईरानी ने बताया उस वक्ता कहा था, हमारे पास कोई संवाद लेखक नहीं था, गीतकार नहीं था, संगीतकार नहीं था, इन सब की शुरुआत होनी थी। ठीक है, आदर्श ने फिल्म के गानों के लिए स्वयं को धुन चुनी। फिल्म के संगीत महज तीन वादक तबला, हारमोनियम और वायलिन का इस्तेमाल किया गया। आलम आरा के संगीतकार या गीतकार स्वतंत्र रूप से किसी का नाम नहीं डाला गया। इस फिल्म में पहले पार्श्व गायक बने W M Khan. W M Khan. पहले गाना था दे दे खुद के नाम पर प्यार अगर देने की ताकत है। ठीक है, पहला जो बोलता हुआ गाना सुनिए, मतलब खुद आप सोचिए आज के समय में कितने गाने रिलीज़ होते हैं, पर उस समय का ये पहला, मतलब ज़िंदगी में जो पहली बोलती फिल्म थी उसमें जो पहला बोलता हुआ गाना था कि दे दे खुद के नाम पर अगर देने की प्यार अगर देने की ताकत हो। सुनिएगा जाके, गूगल पर सर्च करिएगा, मिल जाएगा ये गाना आपको। ठीक है, और बहुत प्यारा गाना है। आलम आरा के संगीत उस समय, ठीक है, डिस्क फार्म का रिकॉर्ड नहीं किया जा सकता था। फिल्म की शूटिंग शुरू में तो साउंड के कारण ही उसकी शूटिंग रात में करनी पड़ती थी, यानी कि फिल्म की शूटिंग ज़्यादा शोर और ना उस वजह से रात में करनी पड़ती थी। और मौक युग के अधिकतर फिल्मों को दिन में प्रकाश शूट कर लिया जाता था, मगर आलम आरा की शूटिंग रात के कारण इसका कृत्रिम प्रकाश की व्यवस्था करनी पड़ी और यही प्रकाश प्रणाली जो आगे फिल्म निर्माण में जरूरी हिस्सा बनी। चलिए आगे देखते हैं क्या दिया गया। पहली बोलती फिल्म कौन सी है? तो आलम आरा है। ठीक है, इसके बाद क्या है, पहली बोलती फिल्म के निर्देशक कौन थे? तो बेटा एम ईरानी थे। ठीक है, इसके बाद क्या है, पहली बोलती फिल्म बनाने के लिए प्रेरणा हॉलीवुड की फिल्म सू बूट से मिली। ठीक है, इसके बाद पहली फिल्म के पाठक पर आधारित था, तो पारसी मंग रंच कथा से। ठीक है, इसके बाद पहली बोलती फिल्म में से निम्नलिखित में से वाद्यांत का इस्तेमाल नहीं हुआ, तो देखो तबले का भी हुआ था, हारमोनियम का भी हुआ था, गिटार का नहीं हुआ था, तो इस पर टिक कर देंगे। पहली बोलती फिल्म के, के प्रिय गायक कौन थे? तो बेटा डब्ल्यू एम खान थे। कौन थे? W M Khan. Swag शब्द का प्रयोग किस लिए किया जाता है? तो इसका प्रयोग जो है तो बेटा इस शब्द का विलोम क्या होगा, इसमें पूछा गया है। तो बच्चों इसका आंसर क्या हो जाएगा? आ। ठीक है, संगीतकार शब्द का प्रत्यय क्या होगा? तो संगीतकार शब्द का प्रत्यय क्या हो जाएगा? तो बच्चों इसका प्रत्यय क्या हो जाएगा? कार हो जाएगा। ठीक है, इसके बाद क्या है, गायक का स्त्रीलिंग क्या हो जाएगा? तो गायिका हो जाएगा। और प्रकाश का पर्यायवाची क्या हो जाएगा? रोशनी हो जाएगा। ठीक है, तो आगे आपकी ये अंकलन कार्य पत्रिका होती है, यहीं समाप्त। आपको वीडियो कैसे लगी कमेंट कर कर बताना, वीडियो लाइक करना, चैनल सब्सक्राइब करना और ज़्यादा से ज़्यादा बेटा डेली कॉन्टेस्ट और वीकली कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करना। बहुत से बच्चे प्राइसेस जीत रहे हैं, आप भी जीत सकते हो। ठीक है, धन्यवाद बच्चों।